Pregnancy कंसीव करने के लिए सही समय पर relation बनाना, सही तरीके से relation बनाना, ये पता होना बहुत ज़रूरी है। इसके अलावा ये पता होना कि pregnancy कंसीव करने के लिए relation बनाते समय किन बातों का ध्यान रखना है, ये काफ़ी ज़रूरी होता है। तो आज की इस video में मैं प्रीति यादव इसी के बारे में बात करूंगी और बताऊंगी कि pregnancy कंसीव करने के लिए relation बनाने का सही समय, सही तरीका क्या है और आपको कितनी बार relation banana chahiye ताकि आपको pregnancy कंसीव हो जाए। तो इस video को एंड तक जरूर देखें और अगर video पसंद आती है तो video को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। चलिए शुरू करते हैं हमारी आज की इस video को और बात करते हैं कि pregnancy कंसीव करने के लिए relation बनाने का सही समय कौन सा होता है। देखिए, महिला के शरीर में मेंस्ट्रुएशन का पूरा प्रोसेस होता है और ये प्रोसेस 28 से लेकर के 32 दिन तक का हो सकता है। अब ऐसे में आपको ये जानकारी होना बहुत जरूरी है कि वो कौन से दिन होते हैं जब आप relation बनाएं तो आपको pregnancy कंसीव करने के चांसेस सबसे ज्यादा हो, क्योंकि आजकल की भागदौड़ भरी जिंदगी में कई बार महिलाएं या पुरुष काम के प्रेशर की वजह से बिजी रहते हैं और उसी वजह से relation नहीं बना पाते। ऐसे में आपको अपनी pregnancy कंसीव करने के लिए कब relation बनाना है, ये जानकारी आपके लिए बहुत ज़रूरी है। तो इसके लिए सबसे पहले आपको अपना मेंस्ट्रुएशन साइकिल समझना पड़ेगा, जिसको कि Period Cycle भी बोला जाता है। किसी भी महिला का Period Cycle तीन हिस्सों में बटा हुआ होता है। शुरुआत के पांच दिन पीरियड्स के, उसके बाद Ovulation Period, और अगर आपने pregnancy कंसीव की है तो इम्प्लांटेशन इन pregnancy, और अगर आपने pregnancy कंसीव नहीं की है तो शेडिंग और अगेन पीरियड्स। अब इसमें सबसे इंपॉर्टेंट हिस्सा होता है Ovulation Period का। इसके लिए आपको अपनी Period Cycle पता होनी चाहिए कि आपकी Period Cycle कितने दिन की है। इसे जानने के लिए आप अपनी आखिरी Period जिस दिन आए थे उस डेट को आप नोट कर लें और अगली बार जब आपके Period आए तो उस डेट को भी आप नोट करके रख लें। ऐसा आपको तीन बार करना है। इससे आपको अंदाजा लग जाएगा कि आपके पीरियड्स कितने दिन में आते हैं और यही आपकी Period Cycle होती है। जब आपको अपनी Period Cycle पता चल जाए तो डिस्क्रिप्शन में हमने अपनी Website का लिंक दिया है, जिसमें आप अपनी Period Cycle और आखिरी Period कब आए थे ये डालकर पता लगा सकते हैं कि Ovulation Period आपका कब होगा। तो ये बात हुई कि आपको relation कब बनाना है। अब बात करते हैं कि आपको relation कैसे बनाना है। तो आपको ओव्यूलेशन के दिनों में हर रोज relation को मेंटेन करना है। अगर आप ऐसा नहीं करना चाहते हैं तो Period खत्म होने के दो दिन बाद से लेकर के अगले बीस दिन तक हर ऑल्टरनेट डेज में relation जरूर बनाएं। ऐसा करने से भी आपकी pregnancy कंसीव करने के चांसेस काफ़ी हद तक बढ़ जाते हैं।
क्योंकि मेल का स्पर्म महिला के शरीर में 48 घंटे तक बिल्कुल सही रहता है। तो अगर आपका ओव्यूलेशन बीच में होता भी है तो आपको pregnancy होने के चांसेस बढ़ जाएंगे। अब बात करते हैं कि आपको relation बनाते टाइम किन बातों का ध्यान रखना है। तो सबसे पहले आपको इस बात का ध्यान रखना है कि relation बनाते टाइम ना तो आप और ना ही आपके पार्टनर किसी तरह का कोई भी स्ट्रेस ले रहे हों, बल्कि आपको relation बनाने को एंजॉय करने से आपको कंसीव करने में हेल्प मिलती है। यानी कि pregnancy कंसीव करने के लिए relation को जिम्मेदार ना बनाएं, बल्कि इसे एंजॉय करें। इससे आपको pregnancy कंसीव करने में काफ़ी मदद मिलेगी। मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको हमारी आज की ये वीडियो पसंद आई होगी। तो इस वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। चलिए अब मैं आपसे विदा लेती हूँ, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। तब तक के लिए खुश रहिए, स्वस्थ रहिए।